माता सरसुती आप माता लक्षमी और माता पार्वती आप ब्रम्हा विश्नु महेश तीनों की शक्तियां हैं वो तो हम है तो फिर आप से बड़ी शक्ति कोई कैसे हो सकती है तुम कहीं अनुसुया की बात तो नहीं कर रहे हो हां माता हां आजकल जहां भी जाओ उन्हीं की चर्चा हो रही है उसने कौशिक और कौशिकी को जीवन दान दिया है सुन्दर काया दी है तो क्या वो हमसे बड़ी हो गई इसलिए तो माता इसलिए तो मैं अपने आप से पूछ रहा हूं कि धर्ती पर जनम लेने वाली एक है कि जब मैने स्वैं मठवाण एक भगवान ब्रह्म देव भगवान विश्णु और भगवान शिव तीनों को उस सती की प्रशंग्सा करते सुना नारायण नारायण सुना है आजकेल आप बहुत गुंगान कर रहे हैं उसका किसकी बात कर रही है आप जिसके सतीत्व की प्रशंगसा करते करते आपके जीवा नहीं ठकती जिसको महा सती की उपाधी से सुशोभित करके आप तीनों देव उसकी चरण बंदना करते फिर रहे हैं नहीं नहीं मुझे तो लगता है कि नारत को भगवान विश्णु की किसी लीला का अभास हो गया है इसलिए उसने आप तीनों देवियों के मनों में सती अनुसुया के प्रती इर्शा का भाव जागरित कर दिया है आप माने या न माने मैं सती अनुसुया के सतीत्व की शक्ति जानना चाहती हूं और इसके लिए आपको उसकी परीक्षा लेनी ही होगी कि जैसी देवी की इच्छा जैसी आपकी इच्छा देवी हमें परीक्षा लेने जाना ही होगा जैसी शेल पुत्री की इच्छा स्रिष्टी करता आप भी परीक्षा लेने जाना है जैसा लेने जा रहे हैं विवश्व भगोन विवश्व योगेश्वर परीक्षक बनने पर हमारी और से बधाई हो मेरे विचार से हम तीनों ही बधाई के पात रहें अपनी अपनी देवियों के हठियों के सामने नत्मस्तक जो होना पड़ा परमपिता आपको दुविधा होने वाली है क्यों भगोन शती अंसुया आपकी पुत्रवधु जो है प्रभु फुत्रवधु हो या पुत्री जबतक हम उनकी परिक्षा लेकर ब्रह्मानी को उचित उत्तर नहीं देते तब तक हमारा ब्रह्म लोग लोटना नहीं होगा ब्रह्मदेव कि परिक्षा लेंगे तो उत्तर तो मिलेगा ही पर अब सोचना यह है कि परिक्षा का मार क्या हो नारायन जगत नियंता त्री देवों को नारत का प्रणाम दिवर्शी नारत आप यहां अपनी वाग पटुता का परिणाम देखने आये होंगे आप ऐसी चर्चा करते ही क्यों है जिसके कारण देवी शक्तियां हमें चिंता में डाल देती है नारायन नारायन हरहर महादेव जैजैशिव शंफू हे भोले नाथ आप अपने भक्त पर आरोप लगा रहे है प्रभू यह आरोप नहीं है नारत सत्य कटू होता है इसलिए आपको बुरा लग रहा है शांत्र त्रिनेत्र धारी नारत की लिलाय ऐसी ही होती है दुसरों की भावनाव को तनिक से च्यूटी काटकर आनंद लेना इनका मनों विनोत बन गया है कभी नहीं चाहा है यह संकड मोचन प्रभू मैंने तो केवल माताओं को महा सत्य अनुशुया के चमतकार की कथा सुनाई थी ऐसा क्या कह दिया उन्होंने आपको हमें उस सत्थ की परिच्छा लेने को कहा है जो हम तीनों की शक्तियों का आधार है यह सब आपके चमतकार की चर्चा के कारण ही हो रहा है संपूर्ण सृष्टी को अपनी मोहिनी माया से ब्रहमित करने वाले जगत पालक मैंने कुछ नहीं किया प्रभू कुछ नहीं किया आप ही कराते हैं और आप ही करते हैं इस परिक्षा लीला में भी क्या चुपा है आप ही जानते हैं प्रभू नारायन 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 चले प्रभू महर्शी अत्री के आश्रम की ओर चलिए वो देखें प्रभू आश्रम की यग्यवेदी वहाँ है सती वही होगे प्रभू हम तीनों सती अंसुया के आश्रम में इस वेश भूशा में नहीं जाएंगे हम उनके समक्ष साधू का रूप धारन करके जाएंगे अच्छा सुझाओ है मैं नीती शास्त्र की सभा में जा रहा हूं देवी बिना अनजल ग्रहन की यही जाएंगे आरे पंच्छा मेंच से ही पूर्णत्रिप्ति हो गई जय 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 प्रणाम साधुजन कल्यान मस्तू आप सब कहां से पधारे हैं हे देवी हम हिमाले के उत्तंग शिखर गौरिक शेत्र से आये हैं हम विंद्यागिरी से आपके दर्शनार्थ आये हैं माता हम कश्यप सागर के तट के साधु हैं तीवी आपके आशिरवात की इच्छा से आपके आश्रम में आये हैं आश्रम में आप सबका स्वागत है पधारे महात्माओं महारिशी अत्री निकट की ग्राम में शास्त्र गोश्टी के लिए गये हैं मेरे योग कोई आदेश हो तो माता यात्रा की धकान के कारण विश्राम की इच्छा से हम यहां पधारे हैं आपके विश्राम के लिए पूरी विवस्था हो जाएगी अभी आपको विश्राम मणी विजवाने का प्रबंद करती हूँ तेवगिरी आग्या माते इन महात्मा अथितियों को पर्णकुटी में ले जाओ जो आग्या माता हम तीनों जहां जाते हैं संध्या यगी की सुविधाओं के साथ ही हमारा अथित्य होता है कोई आपत्ती नहीं हमारे शिष्य यहीं आपके लिए सारी विवस्था कर देंग पहले कुछ मदूपर्ग करके यात्रा की ठकान तो धूर कर लें आप तीनों अपनी संध्या उपासना का नित्य कर्म पूर्ण करें मैं आपके लिए भोजन की विवस्था करती हूँ रुखिये मता हमारा भोजन फल तता गौव दृप्ध और सांपक का ही होता है मैं जानती हूँ भोजन का सपर्ष किसी वस्त्र से नहों माता कि क्या मुझे भोजन परोस्ते वक्त निर्वस्त्र होकर ही परोस्ता होगा मता हे पर्मेश्वर यह कौन सा धर्म संकट ऐसे योगी ना तो मैंने कभी देखे हैं और ना ही सुने हैं आप तीनों कौन हैं दीवी हम तीनों तीन स्थानों की योगी हैं यदि आप हमारी इच्छानुसार भोजन नहीं दे सकती तो हम जाते हैं नहीं नहीं आप महर्शी अद्री के आश्रम से बीना भोजन की नहीं जा सकते हैं झाल दुआ एकप्वाण ही जाएजर आप हमारी अज़न परहां तीन सुने हैं कि बैठिए मैं इस नान करके आपके नियमा नुसार भोजन का प्रबंद करती हूं कि बैठिए मैं प्रबंद करती हूं नारायन नारायन जोगन ने जादू चलाए दियारे अनुस्रियान ने जादू चलाए दियारे तिनों देवों को बालक बनाए दियारे योगन ने जादू चलाए दियारे आए थे बरीक्षा लेने यहां पड़ गय लेने कि देने बालक बनकर ब्रह्मा भूले सिष्ट की रचना सारी विष्णु भूले सिष्ट का पालन पाकर पालन हारी जान समाधी से मोह की व्याधी में पड़ गए शिक्रि पुरारी भाग्यवती अनुस या सती बनी तिनों की महतारी पर्यों प्रह्मा भिष्णु महेश बने हैं एक सती के ललना अनुस्रिया की थाम के उंगली सीख रहे हैं चलना जै अनुस्रिया चमत खारी तेरी मंका पे बलहारी जग चालकों को चलना सिखाई दियोरे इनों देवों को बालक बनाए दियोरे पर्यमेश्वर को मानव बनाए दियोरे जोगन ने जादू चलाए दियोरे मंता को दिवला जलाए दियोरे संपूर्ण ब्रह्मान को खिलाने वालों पहले कभी मा की ममता का ऐसा प्रसाद मिला नहीं ना सारे वीश्व का पालन करने वाले प्रभू आपने मुझे अपने पालन पोशन करने के योगे समझ कर बहुत उपकार किया है सच मुझ कितना भोला रूप है आपका भोले नाथ मैं आपको अपने आश्रम में पाकर धन्य हो गई परमपिता पहले तो प्रणाम स्विकार कीजिए और ससुर्जी होते हुए आशिरवाद दीजिए और अब पुत्र बनकर हमारा आशिरवाद लीजिए यह सब क्या है देवी यह तीन तीन बाला के एक साथ हमारे आश्रम में कैसे आ गए यह तृदेव है स्वामी तृदेव यह पहले वाले आपके पूजी पिताश्री ब्रह्मा जी है यह श्यामवर्ण तमल नयन भगवान विश्णु है विश्णु और यह प्रभुशिव है शिवशंभू परन्तु यहां साधू बनकर भिख्षा मांगने आये थे कुछ ऐसी भिख्षा मांगी इन्होंने कि मुझे अपनी ममता का प्रसाद देने के लिए इन्हें बच्चे बनाना पड़ा ऐसा क्या मांगा था इन्होंने भीक्षा के बहाने परिक्षा लेने आये थे मेरी परिक्षा कैसी परिक्षा ब्राता श्री त्री देवों का आपके आश्रम में भावी मा की परिक्षा लेने आना क्या स्वय में एक रहस नहीं है मगर परिक्षा क्यों किसलिए प्रभू की लीला प्रभू ही जाने प्रभू की लीला प्रभू ही जाने ऐसी क्या परिक्षा लेने बैट के थी नो हाँ, मुझे भी चिंता हो रही है देवी लक्ष्मी आप तो भगवान विश्णु की योग माया है जरा चिंतन करके देखिए कि प्रभू अभी तक लोट कर क्यों नहीं आए नारायन, नारायन, नारायन प्रभू प्रभू प्रभू